Welcome friends to my YouTube channel PO guide tips and tricks. मैं संजय विश्वास आप सभी का स्वागत करता हूँ इस चैनल पे। आज हम इस वीडियो में देखेंगे SAP में किसी भी PostOffice का यानी कि किसी भी Profit Center का financial statement compare to previous year कैसे हम SAP से निकाल सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो चलिए हम SAP में देखते हैं कैसे हम किसी भी PostOffice का Financial Statement हम कैसे निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे एक टी कोड अवेलेबल है जो है Z F R zero four. यहाँ पे जहाँ पे हम balance sheet and P L statement of D O P I हम निकाल सकते हैं। लेकिन ये जो टी कोड है यहाँ पे एक्सेस हो रहा है, लेकिन यहाँ से रिपोर्ट जनरेट नहीं हो रहा है। यहाँ पे जी एल इंटीग्रेशन में कोई प्रॉब्लम आ रहा है, तो हम इसके सब्सटीट्यूट कोई और एक टी कोड यहाँ पे अवेलेबल है जो कि एक यूनिक टी कोड है। तो इस टी कोड को हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। एंड कैसे आपको लगा ये वीडियो आप प्लीज़ कमेंट करके प्लीज़ बताइए हमें। तो यहाँ पे जो टी कोड है S underscore A L R underscore eight seven zero one two two eight four, ये एक टी कोड है। इस टी कोड को यहाँ पे हम एक्सेस करके किसी भी PostOffice का, किसी भी Profit Center का Financial Statement किसी भी पीरियड का या किसी भी ईयर का हम निकाल, निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे Financial Statement ये ऑप्शन यहाँ पे आ गया है। तो यहाँ पे जो कंपनी कोड है, यहाँ पे हम कंपनी कोड यहाँ पे हमें डी ओ पी आई यानी कि department of post new Delhi, इसको हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे डी ओ पी आई। एंड फिर यहाँ पे जो बिजनेस एरिया है, तो यहाँ पे बिजनेस एरिया पे हम यहाँ पे सर्कल कोड यहाँ पे हम सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे बिजनेस एरिया जो है आपको जो चाहिए वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे नहीं सिलेक्ट करेंगे तो ऑल इंडिया का यहाँ पे जनरेट होंगे, हो जाएँगे। तो एंड फिर यहाँ पे देखिए Financial Statement वर्जन जो है यहाँ पे हम डी ट्रिपल ज़ीरो यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट जो है इंडिया, ये हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। एंड फिर यहाँ पे रिपोर्टिंग ईयर 2023 रहेंगे एंड जो कंपैरिजन ईयर जो प्रीवियस ईयर रहेंगे 2022। एंड यहाँ पे लेआउट ऑप्शन से हम क्लासिक व्यू देखेंगे। अगर आप चाहे तो एल आर ग्रिड व्यू या ट्री व्यू भी आप देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे सारी डिटेल्स यहाँ पे भरने के बाद यहाँ पे हम यहाँ पे Profit Center वाइज देखना चाहते हैं तो यहाँ पे Profit Center इंपुट करने के लिए यहाँ पे देखिए डायनामिक सिलेक्शन एक ऑप्शन है। इस डायनामिक सिलेक्शन ऑप्शन पे हम जाएंगे एंड फिर यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे जो आप सिलेक्ट करना, इंपुट करना चाह रहे हो, जो क्राइटेरिया आप सिलेक्ट करना चाह रहे हो। तो यहाँ से हम Profit Center को सिलेक्ट कर लेंगे एंड सेगमेंट सिलेक्ट कर लेंगे। तो हम सेगमेंट वाइज यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम Profit Center डाल देंगे। जिस Profit Center हम डालेंगे इस Profit Center के ही जो Financial Statement हो वो हम देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम Profit Center डालेंगे एंड यहाँ पे देखिए सेगमेंट है। तो यहाँ पे सेगमेंट मेल सेगमेंट है, postal बैंकिंग सेगमेंट है, पीएलआई है, postal लाइफ इंश्योरेंस। तो चलिए पहले हम मेल सेक्शन को देख लेते हैं, मेल ऑपरेशन, फिर हम देखेंगे postal लाइफ इंश्योरेंस का जो है एंड जो postal बैंकिंग का जो सेगमेंट है वो उसको कैसे देखते हैं वो भी हम देखेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो देखिए यहाँ पे हम मेल ऑपरेशन सेलेक्ट किए थे, जो Profit Center का हम सिलेक्ट किए थे उसके सारे डिटेल्स, मेल ऑपरेशन का जितने भी जी एल्स है वहाँ पे जितने भी ट्रांजेक्शन्स हुआ है, तो देखिए रिसेंट ईयर पे जो हुआ है एंड कंपैरिजन यहाँ पे किया गया है जो प्रीवियस ईयर में हुआ था एंड जो डिफरेंस है वो भी यहाँ पे शो हो रहा है। तो ये जो टी कोड है इस टी कोड को यूज़ करके बहुत बहुत ही बढ़िया एक Financial Statement आप किसी भी Office का निकाल सकते हो। एंड यहाँ पे आपका जो देखिए रिसेंट ईयर पे जितने बुक हुआ है इस जीएल पे एंड प्रीवियस ईयर पे जो बुक हुआ था एंड उसका जो डिफरेंस है तो वो यहाँ से आप देख सकते हो। तो ऐसे करके आप जो P A, P N L यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस है वो भी आप यहाँ से ईजिली इस Financial Statement से जनरेट कर सकते हैं। तो ये जो टी कोड है आप इजीली SAP में एक्सेस करके किसी भी postoffice का Financial Statement आप सेगमेंट वाइज इजीली जनरेट कर सकते हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट जो सेगमेंट है उसको कैसे देखते हैं वो हम देखते हैं। तो जो टी कोड हम यूज़ कर रहे थे S underscore A L R underscore eight seven zero one two two eight four, इस टी कोड को हम यहाँ पे एक्सेस करेंगे। यहाँ पे company code D O P I डालेंगे, बिजनेस एरिया यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, Financial Statement वर्जन यहाँ पे डी ट्रिपल जीरो सिलेक्ट करेंगे and reporting year current year रहेंगे and comparison year previous year रहेंगे एंड लेआउट हम क्लासिक व्यू यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं तो क्लासिक व्यू सिलेक्ट करेंगे एंड यहाँ पे हम डायनामिक सिलेक्शन पे जाके हम यहाँ पे Profit Center ऐड करेंगे। हम सिंगल Profit Center डालेंगे यहाँ पे तो हम सिंगल Profit Center का स्टेटमेंट हम इजीली यहाँ पे देख सकते हैं। फिर यहाँ पे सेगमेंट ऑप्शन है, सेगमेंट ऑप्शन पे चलिए हम मेल ऑपरेशन देख लिए हैं। फिर हम बैंकिंग जो सॉल्यूशन जो है postal बैंकिंग सॉल्यूशन उस सेगमेंट को देख लेते हैं तो आपको पता चल जाएगा कैसे ये रिपोर्ट जनरेट होता है एंड कैसे आप इजीली पी एन एल जो Financial Statement है आपका Office का वो आप यहाँ से जनरेट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे जी एल वाइज की जितने भी ट्रांजेक्शन्स हुआ है।
रिसेंट ईयर पे जितने हुआ है एंड लास्ट ईयर पे जितने हुआ है उसका कंपेयर यहाँ पे किया गया है एंड जो डिफरेंसेस है वो भी यहाँ पे आपको दिखाया गया है, जो कि ये Financial Statement आपको बहुत ही काम आएंगे। आप इजीली किसी भी पोस्ट ऑफिस का Profit Center डाल के उसका जो Financial Statement है किसी भी ईयर का, आप रिसेंट ईयर के यानी कि करंट ईयर से आप इसको कंपेयर भी यहाँ पे कर सकते हो। देखिए यहाँ पे जितने भी जीएल पे पोस्टल बैंकिंग सॉल्यूशन के जितने भी जीएल से उतने जितने भी जीएल से उस, उस पे जितने भी ट्रांजैक्शन हुआ है उस ट्रांजैक्शन का यहाँ पे आपको कितने अमाउंट का ट्रांजैक्शन हुआ है, लास्ट ईयर पे कितना हुआ है, इस ईयर पे कितना हुआ है एंड डिफरेंस कितना है, वो यहाँ पे आपको एक साथ ही मिल जाएंगे, जो कि बहुत ही बढ़िया एक फीचर्स है। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो चलिए हम next PLI postal life insurance का जो सेगमेंट है वो भी देख लेते हैं, तो आपको पता लगेगा कैसे इसको आप देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम एग्जीक्यूट पे क्लिक किया है तो ये जनरेट हो रहा है। देखिए जनरेट हो गया है। यहाँ पे देखिए पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस का जितने भी जीएल से उत, उस पे उस जीएल पे जितने भी ट्रांजैक्शंस हुआ है एंड जो अमाउंट का ट्रांजैक्शंस हुआ है वो यहाँ पे आपको एक साथ ही मिल जाएंगे। लास्ट ईयर पे कितना हुआ है एंड इस साल पे कितना हुआ है एंड जो कंपैरिजन है उसके जो डिफरेंसेस है वो भी आप इजीली यहाँ पे एक साथ देख सकते हैं। तो ऐसे करके आप इजीली आपके ऑफिस का Financial Statement SAP से निकाल सकते हैं। Thank you friends for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली कोई वीडियो में।